Shyam Manav जी, सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं, जिसे हम पब्लिक health System भी कहते हैं, उसमें भारत में अभी कई समस्याएं हैं, ये हम देखते हैं। खासकर जब कोरोना महामारी दुनिया में आई, तब भारत में किस तरह की समस्याएं आई, कितनी खराब परिस्थितियां हुई, ये हम सबने झेला भी है और देखा भी है। अब इन पब्लिक health System को लेकर कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में क्या घोषणाएं की है, वो कितनी प्रभावी आपको लगती है?
भारत ने जिस ढंग से संविधान को स्वीकारा है, जिस ढंग का लोकतंत्र स्वीकारा है, और 1947 में भारत की जो परिस्थिति थी वो ध्यान में रखकर दो चीजें भारत में फ्री होनी चाहिए थी। एक तो सभी प्रकार का एजुकेशन, शिक्षा का क्षेत्र ये फ्री और कंपलसरी होना चाहिए था, और उसके साथ में स्वास्थ्य सेवाएं फ्री होनी चाहिए थी। भारत की जो भी समस्याएं हैं उन समस्याओं को ध्यान में रखकर शुरुआत के दिनों में नेहरू जी के गवर्नमेंट ने उस क्षेत्र में बड़ा ध्यान दिया। सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाएं, जिसे हम सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं कहते हैं, वे बड़े पैमाने पर खड़ी करने का प्रयास किया गया। एक तरफ एम्स जैसे बड़े-बड़े संस्थान तैयार किए गए और दूसरी तरफ हर छोटे गांव में एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हो, हर जिले में सरकारी अस्पताल हो, ये देखा गया। और हमारे सभी शुरुआत के दिनों के मेडिकल कॉलेजेस उन्हीं के साथ में अटैच थे और इन मेडिकल कॉलेजेस में बहुत अच्छी शिक्षा यानी एजुकेशन मिल रहा था, मिलना संभव था, क्योंकि उनको बड़े पैमाने पर प्रयोग करने का अवसर मिलता था, प्रैक्टिस बहुत अच्छे ढंग से करने का अवसर मिलता था, उसमें बहुत बढ़िया ट्रेनिंग हो जाती थी। यानी उन दिनों में कहा जाता है कि हमारे यहाँ का जो साढ़े चार साल में एमबीबीएस पूरा करता है उसके इतना अनुभव पूरे दुनिया में किसी डॉक्टर को नहीं होता था, जब गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में उनकी पढ़ाई होती थी तब की बात मैं कह रहा हूँ। और इसलिए भारत के डॉक्टर्स पूरे दुनिया में वेल ट्रेन्ड एक्सपर्ट्स लोग माने जाते थे। लेकिन धीरे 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 हमारा इस ओर ध्यान कम होते गया। जैसे ही प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की शुरुआत होनी इस देश में शुरुआत हुई, मेडिकल कॉलेजेस प्राइवेट खुलने लगे, उसमें से शुरुआत के दिनों में कुछ वो सरकारी लोगों के होने के कारण, यानी गवर्नमेंट के लोगों के ही होने के कारण, यानी मुझे कहना है नेताओं के होने के कारण, वो शायद सरकारी अस्पतालों के साथ में जोड़े गए। धीरे धीरे फिर प्राइवेट अस्पताल खुलते गए और पूरा सिस्टम बदलते गया। उसके बाद में जैसे ही हमने उदारीकरण स्वीकारा, उसके बाद में करीबन हमने ये बात जो है स्वास्थ्य भारत का सरकार की जिम्मेदारी है, इस बात को ही हमने छोड़ दिया और वो प्राइवेट पर सौंप दिया। परिणाम ऐसा हुआ कि आज अगर हम देखेंगे तो मैक्सिमम लोग जो बड़े पैमाने पर कर्जे में अटकते हैं, लोन्स में अटकते हैं, उसके पीछे का कारण स्वास्थ्य होता है। लोगों का सरकारी अस्पतालों पर विश्वास नहीं बैठा। सरकारी अस्पताल जिस ढंग से हमने रखने चाहिए थे उस ढंग से हम रख नहीं पाए। इसलिए आम इंसान जो बहुत गरीब होता है, पैसे खर्च नहीं कर सकता है, ऐसा भी कोई इंसान हो, वो भी प्राइवेट अस्पताल की तरफ दौड़ता है, क्योंकि उसे अपनी जिम्मेदारी लगती है उसके घर के लोगों की जान बचाना। और इसमें उतने बड़े पैमाने पर खर्चे में वो अटक जाता है कि फिर भी वो सिस्टम में अटक जाता है जिसको हम लोन का सिस्टम कहते हैं, और फिर और गरीब और गरीब बनता है। तो हमारे यहाँ गरीबी बढ़ने का एक बड़ा कारण भी स्वास्थ्य सेवाएं प्राइवेट होना और बहुत खर्चीली होना ये हो गया है। बाकी देशों में जहाँ पर इस ढंग की स्वास्थ्य सेवाएं खर्चीली होती है, वहाँ पर बीमा योजना के साथ में वो जोड़ी जाती है और बीमा योजना ये करीबन एक कंपलसरी हिस्सा बन जाता है, इसलिए उसमें से ये जो गरीब तबका होता है वो बचता था। हमारे यहाँ ना बीमा योजनाएं उस ढंग से विकसित हुई, बीमा योजनाएं हमने लागू की, लेकिन उसमें फायदा बीमा कंपनियों का ही होता है, पब्लिक का बिल्कुल नहीं होता है। और इसलिए उसके कारण बड़े पैमाने पर ये पूरी सेवाएं हैं वो ज़्यादा महंगी ज़्यादा महंगी होते गई और आम आदमी उसमें बहुत बड़े पैमाने पर सफ़र होते आया। ये सब स्थिति थी उन्हीं दिनों में हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन आया। कोविड नाइन्टीन के समय हमने देखा है कि पूरे भारत में जो सरकारी स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध थी, बची थी इतने सालों में, उसी ने सही मायने में लोगों की जान बचाने का काम किया है। जो प्राइवेट सेवाएं थी उन्होंने अनाप शनाप चार्जेस लिए हैं, लोगों को बड़े पैमाने पर लूटा है और सरकारी सेवाओं में जितनी रिस्क लोगों ने लेकर अपनी जान गंवाई है डॉक्टर लोगों ने और डॉक्टर के साथ में परिचारक लोगों ने, जो भी सेवा देने वाले स्वास्थ्य कर्मचारी है उन्होंने उतना बड़ा त्याग भी प्राइवेट में नहीं किया गया है। और उस समय बड़े पैमाने पर यह ध्यान में आया, सभी लोगों के ध्यान में आया कि भारत में प्राइवेट स्वास्थ्य सेवाएं अगर रहती है तो लोगों की जान हमेशा खतरे में रहने वाली है। जो नंबर्स उपलब्ध है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये कोरोना के दो साल के समय में करीबन तीन हजार सरकारी डॉक्टरों ने अपनी जान गंवाई है और अपनी जान देकर इस देश के लोगों की जान बचाई है। इतना बड़ा योगदान देने वाली ये सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं हैं, लेकिन उसके तरफ हमने बहुत कम ध्यान दिया। मुझे लग रहा था कि कोरोना खत्म होने के बाद में शायद मोदी गवर्नमेंट की आंखें खुलेगी। अभी 22 में कोरोना खत्म हुआ है, 23 24 डेढ़ साल के ऊपर समय मिल गया है, उन्होंने इस ओर कोई भी कदम नहीं उठाए। भारत की सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं प्रबल करना या फिर उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना, उनको ज़्यादा सक्षम बनाना, इस दिशा में कोई भी कदम इस सरकार ने नहीं उठाए। ना ही उन्होंने उस दिशा में कोई कदम उठाने के लिए वो तैयार है।
ऐसा दिखता है। ये अगर इसकी स्थिति आज की देखे तो कांग्रेस के घोषणा पत्र में जो बातें कही है वो बहुत ही आश्वस्त करने वाली बातें हैं। उसमें के कुछ चीजों का मैं उल्लेख करूंगा आपके सामने। कहा गया है कि कांग्रेस वादा करती है कि सरकारी स्वास्थ्य संस्थाओं जैसे अस्पताल, क्लिनिक, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, मोबाइल स्वास्थ्य इकाई, औषधालय और स्वास्थ्य शिविर में गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल हर नागरिक के लिए निःशुल्क उपलब्ध होगी। स्वास्थ्य देखभाल में परामर्श, जांच, उपचार, सर्जरी, दवाएं और पुनर्सुधार शामिल होंगे और ये निःशुल्क उपलब्ध होगी। ये सबसे बड़ी बात है। साथ में उन्होंने कहा है कि राजस्थान में जैसे कांग्रेस सरकार ने चिरंजीवी योजना लागू की थी, यानी 25 लाख रुपए तक का इलाज निःशुल्क हो रहा था, उस ढंग की एक कैशलेस बीमा योजना लागू की जाएगी। मुझे इससे भी ज्यादा महत्व की बात लगती है, जो बहुत इंपॉर्टेंट लगती है, कांग्रेस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पीएचसी को भारतीय सार्वजनिक स्वास्थ्य मानक मानदंडों के अनुसार विकसित करेगी और प्रत्येक पीएचसी में डायग्नोस्टिक यानी आधुनिक जांच की सुविधाएं उपलब्ध कराएगी। यानी कांग्रेस ने ये मान्य किया है कि हम प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बड़े पैमाने पर पूरे भारत में खोलेंगे और उनको इस ढंग से विकसित करेंगे कि वहां सभी आधुनिक जांच की सुविधाएं उपलब्ध होगी। मुझे लगता है ये सबसे बड़ा आवश्यक ये, अ, आश्वासन है और बहुत महत्वपूर्ण आश्वासन है। फिर कांग्रेस ने ये भी कहा कि सरकारी क्षेत्र में स्वास्थ्य बीमा योजनाओं की शुरुआत को बढ़ावा देगी। ठीक है, वो आज के दिनों की वो आवश्यकता हो सकती है। फिर बाद में कांग्रेस ने ये भी आश्वासित किया कि मातृत्व लाभ सभी महिलाओं को मिले, सभी नियोक्ता अनिवार्य रूप से अपने कर्मचारियों के लिए सवैतनिक मातृत्व अवकाश देंगे। यानी कहने का मतलब ऐसा है कि कांग्रेस इस ढंग का कानून लाएगी कि जहां भी स्त्री काम करती है वहां पर उसको जब भी वो गर्भधारण करेगी तो उसको मातृत्व अवकाश देना पड़ेगा और वो उसके साथ में उसका पगार भी देना पड़ेगा। कांग्रेस स्वास्थ्य के लिए बजट आवंटन को हर साल चरणबद्ध तरीके से बढ़ाकर 28-29 तक बजट का न्यूनतम 4% करेगी। यानी टोटल सरकार का जो खर्चा है तो अभी 28-29 का मतलब 3-4 सालों में वो करीबन 4% तक पहुंचाएगी। बड़े पैमाने पर इस पर इन्वेस्टमेंट करेंगी, ये भी आश्वासन दिया है। अ, अब रहा सवाल भारत का सबसे बड़ा सवाल है ऐसा है कि यहाँ जो डॉक्टर लोग होते हैं वो ग्रामीण क्षेत्र में काम करने के लिए तैयार नहीं होते। यहाँ कांग्रेस ने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में सेवा देने वाले डॉक्टरों के लिए कठिनाई भत्ता दोगुना करेगी और उनके रहने के लिए उपयुक्त सुविधाएं प्रदान करेगी। फिर उन्होंने ये भी कहा है कि जैसे आशा कार्यकर्ता है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है, मध्यान्ह भोजन रसोईया है, इनके सभी के मानधन दोगुना करेगी। आशा कार्यकर्ता डायरेक्टली स्वास्थ्य योजना के साथ में जुड़ी हुई होती है, इसलिए ये महत्व की बात है। और फिर सबसे बड़ा आश्वासन कांग्रेस ने दिया है, जैसा उन्होंने हर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी निर्माण करेगी इसका आश्वासन दिया है, उसी के साथ में ये आश्वासन दिया है हर जिले में एक सरकारी मेडिकल कॉलेज और उसके साथ में अस्पताल स्थापित करेगी। अभी कई जिलों में अस्पताल तो है लेकिन बहुत बहुत अच्छे ढंग से नहीं चल रहे हैं, लेकिन उसके साथ में अगर सरकारी मेडिकल अटैच होता है कॉलेज तो नेचुरली वो बहुत अच्छे ढंग से सुचारू रूप से काम करेंगे। और उन्होंने ये भी आश्वासन दिया है कि मेडिकल कॉलेजों में रिक्त सभी पदे, जो भी पद अभी रिक्त है मेडिकल के और पैरामेडिकल के, वो तीन साल के भीतर भरेगी। मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए ये बहुत ही महत्व का है। शायद इसके लिए काफ़ी प्राइवेट नेता लोग जिनके मेडिकल कॉलेजेस होते हैं, जो मेडिकल कॉलेजेस खोलना चाहेंगे वो कांग्रेस को अंदर से ही विरोध करेंगे। इसलिए मुझे हमेशा लगता है कि कांग्रेस का ये जो घोषणा पत्र मैं पढ़ रहा हूँ तो सबसे ज़्यादा बड़ी लड़ाई कांग्रेस के यानी राहुल जी को ऊपर के जो लीडर्स हैं जो ये करना चाहते हैं, उनको कांग्रेस के नेताओं के साथ में ही लड़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें बहुत स्वार्थी लोग भरे हैं जो अपने खुद के मेडिकल कॉलेजेस चलाते हैं या चलाना चाहते हैं। यहाँ पर इन्होंने ये आश्वासन दिया है कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में कि कोई भी मेडिकल कॉलेज अगर खोलते हैं तो वहाँ 75% पद जो होते हैं वो मिनिमम 75% पद आपको भरने होंगे, ये कानूनी अनिवार्यता होगी, उसके बिन वो कॉलेज चल ही नहीं सकेगा। ये बहुत है, आजकल बहुत कम लोगों की भर्ती कर कर ये मेडिकल कॉलेजेस चलाए जाते हैं, उसमें से पैसों का बड़े पैमाने पर दोहन होता है, शोषण होता है और बहुत ही अनट्रेन्ड और कम ज्ञान वाले डॉक्टर्स उसमें से पैदा होते हैं। हम सभी जानते हैं कि परीक्षाओं के माध्यम से प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में लोगों को अवसर मिलता है कम मार्क्स मिलने के बावजूद, लेकिन करीबन 10% सीट्स ऐसी होती है कि जहां किसी परसेंटेज की आवश्यकता नहीं होती है, केवल बड़े पैमाने पर डोनेशन देकर वो सीटें भरी जाती है और फिर वहां कोई भी डॉक्टर बन सकता है। तो ये इस पर बहुत अच्छे ढंग से एक नियंत्रण आएगा। दवाई के बारे में भी उन्होंने कुछ अच्छी बातें कही हैं। दवाओं के सभी निर्माताओं पर कड़ाई से निगरानी रखी जाएगी ताकि वे अच्छी गुणवत्ता बनाए रखें और अच्छी उत्पादन प्रक्रिया का पालन करें। ये आज के ज़माने में बहुत ही आवश्यक है। ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से जो बातें उजागर हुई, उसमें ये बात भी उजागर हुई, ऐसी कई दवाई कंपनियां थी जो अच्छे ढंग की दवाई निर्माण नहीं कर रहे थे, दवाइयों में कुछ गड़बड़ियां थी, कमजोरियां थी, जिसके कारण काफ़ी लोगों का नुकसान हो रहा था। सायरप का नाम उसमें लिया जाता है और भी कई दवाइयां हैं। ऐसे कंपनियों की चौकसी शुरू हुई थी।
ईडी भी वहाँ अपना काम कर रही थी और उसी समय में इन लोगों ने बड़े पैमाने पर इलेक्टोरल बॉन्ड बीजेपी के लिए खरीदे। वे बीजेपी के पार्टी के अकाउंट में जमा हुए और इन पर की कार्रवाई रोकी गई, यानी कोई आगे चलकर कार्रवाई नहीं हुई। तो ये जब सब हो रहा है अपने देश में तो ये आश्वासन बहुत महत्व का है। फिर बाद में केंद्र सरकार के औषधालयों की संख्या में तेजी से विस्तार करेगी, ये भी आश्वासन दिया है। यानी जे ये मेडिकल के दुकान हो गए, ये दुकान सरकार के हो गए और वहाँ पर उचित मूल्य पर सरकारी, सरकार के द्वारा दवाइयाँ उपलब्ध होगी और उसमें ब्रांडेड और जेनेरिक दवाइयाँ वितरित की जाएगी, ये भी कहा है। हालांकि दवाई कंपनियां जो मेडिकल शॉप को दवाइयाँ देती है उसमें 50 से 60% का मार्जिन होता है। आजकल बड़े पैमाने पर जो दवाइयों की चेन निर्माण हुई वो 10% 15% का आश्वासन देती है, लेकिन बाकी लोग एमआरपी के आधार पर ही दवाइयाँ बेचते हैं। सरकारी इस ढंग के शॉप्स में ये कम पैसों में ब्रांडेड दवाइयाँ भी उपलब्ध होगी और जेनेरिक दवाइयाँ तो ऑलरेडी सस्ती होती है, 35 टू 40% की कीमत पर ही वो उपलब्ध होती है, तो वो भी फायदा लोगों को मिलेगा। तो ये दोनों निर्णय बहुत अच्छे निर्णय हैं, आश्वासन बहुत अच्छे आश्वासन है। साथ में टीकाकरण के बारे में कहा है कि अभी 76% बच्चों को टीकाकरण होता है, वो 100% तक किया जाएगा, ये भी बहुत अच्छी बात है। और स्वास्थ्य केवल दवाइयों तक सीमित नहीं रखा है, केवल बीमारियां ठीक तक, ठीक करने तक सीमित नहीं रखा है। तो कांग्रेस ने और भी एक आश्वासन दिया है कि 12वीं कक्षा तक, यानी केवल स्कूलों तक नहीं, तो 12वीं कक्षा तक सभी स्कूलों में मध्यान्ह भोजन का विस्तार किया जाएगा ताकि बच्चों का कुपोषण कम हो, बौनापन कम हो, यानी ऊंचाई की जो प्रॉब्लम भारत में है वो कम हो, कुपोषण कम हो। इसलिए मध्यान्ह भोजन का विस्तार 12वीं कक्षा तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए किया जाएगा। मुझे लगता है ये बहुत ही अच्छा निर्णय है, भारत जैसे देश में बहुत आवश्यक निर्णय है। और फिर सुरक्षा कानून पारित करेगी डॉक्टरों के लिए, ये भी कहा गया है। हमारे यहाँ खास कर कर बहुत बड़े पैमाने पर स्वास्थ्य केंद्रों पर या फिर जो सरकारी अस्पताल है वहाँ रश होता है, उस रश में डॉक्टर लोग सब लोगों को अच्छे ढंग से न्याय नहीं दे पाते हैं, अपनी बात ठीक ढंग से लोगों तक पहुंचा नहीं पाते हैं और उसमें से काफ़ी हिंसक घटनाएं होती है, डॉक्टर का लाइफ डेंजर में आता है। तो वहाँ उनके लिए खास सुरक्षा कानून पारित किया जाएगा और उसके माध्यम से इन सामान्य हिंसा के घटनाओं को आपराधिक दर्जा दिया जाएगा। ये भी निर्णय बहुत अच्छा है।
हालांकि अपने देश में ये जो दो चीज़ें हैं, शिक्षा, एजुकेशन और स्वास्थ्य, इस क्षेत्र में कांग्रेस ने बहुत अच्छा आश्वासन दिया है। आ, मुझे हमेशा लगता है, और मैंने एक दो बार ये बात आपके सामने दोहराई भी है, कि ये नया कांग्रेस का अवतार है। जो नेहरू के ज़माने की कांग्रेस थी, उस ढंग के डिसीजन अभी ये कांग्रेस लेना चाह रही है। नेहरू के कांग्रेस ने इस देश को खड़ा किया अपने पैरों पर, सही मायने में भारत को भारत बनाया, और फिर से आज इसकी आवश्यकता है और उस दिशा में हम अभी ठोस कदम उठा रहे हैं, ऐसा स्पष्ट रूप से कांग्रेस के घोषणा पत्र के आधार पर दिख रहा है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे यूट्यूब चैनल shyam manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।